ये क्वेश्चन है कैलेंडर का, लेकिन statement पे क्वेश्चन है। Statement number one, statement number two, मतलब दो गो कथन है, एगो क्वेश्चन है। क्वेश्चन जो पूछा जाएगा किस कथन से बनाया जा सकता है, यही क्वेश्चन है। इंग्लिश में पढ़ते हैं इसको हम। Consider two statement and questions. वही है हमने जो बोला, दो गो statement है, एगो क्वेश्चन है। Statement number one, the last day of the month is Wednesday. बारह गो महीना है, महीना का अंतिम दिन wednesday होगा, ठीक है, पहल का statement. दूसरा का statement है the third Saturday of month was seventeenth day. Third Saturday है, तीसरा सैटरडे है सत्रहवां दिन को। तो क्वेश्चन पूछ रहा है what day is the fourteen of the given month. Month वही रहेगा, चौदहवां दिन कौन होगा। अब which of the following is correct in respect of the statement and the questions. पहिलका statement से तो निकलेगा नहीं क्योंकि लास्ट डे है, एक तीसवा है। Statement alone is sufficient to answer this questions, ठीक है। लेकिन दूसर का statement में सत्रहवां सेवेंटीन डेज है, तीन दिन घटा दीजिए, आराम से निकल जाएगा। Statement two is alone sufficient to give the answer. क्या दिस इज राइट आंसर? ये तो होगा ही नहीं। Both statement one and two are required to question. नहीं नहीं नहीं, कैलेंडर पढ़िए, इसको समझ में आ जाएगा। क्या according to this questions statement two is sufficient to give answer. अब सत्रहवां दिन सैटरडे है, सोलहवां, पंद्रहवां, चौदहवां दिन पूछ रहा है, तो ये सैटरडे है, ये फ्राइडे होगा, ये थर्सडे होगा, ये wednesday हो जाएगा। निकल गया यही जा। अब इसके आंसर का हम जांच करते हैं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, आंसर की सतहत्तर की बी, ये रहा सतहत्तर की बी। ये बी आंसर is correct.